जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, डिप्लोमेसी के मामले में India अब एक सुपर पावर बनने के तरफ आगे बढ़ चुका है और बीते कुछ सालों में डिप्लोमेसी में India जितना अचीवमेंट कर चुका है, शायद अब दुनिया के कुछ ही ऐसे देश बचा है जो ऐसे डिप्लोमेसी में भारत को काउंटर कर पाए। अमेरिका, यूरोपियन यूनियन के बाद भारत को ही अब डिप्लोमेसी में सबसे मजबूत देश माना जाता है। एक तरफ जहाँ पे पाकिस्तान आए दिन भारत के डिप्लोमेसी को लेकर रोता है, वहीं पे भारत हर दिन एक एक कदम आगे बढ़ाते हुए सुपर पावर के गद्दी के तरफ और करीब हो रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान जिस तरीके से रोता है, इससे मैं ये भी कहना चाहूंगा कि खाली रोने से कोई डिप्लोमेसी में महारत हासिल नहीं करता या किसी के पास पैसा होने से वो Diplomatic Superpower नहीं बनता, बल्कि इसके लिए नॉलेज और क्रेडिबल होना जरूरी है। साथ में जिन देशों के साथ रिश्ता होता है उस रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए दोनों देशों के बीच में संपर्क को भी मजबूत बनाना चाहिए और साथ में खाली खुद के फायदा देखने से कोई डिप्लोमेसी में दूसरे देश का भरोसा जीत नहीं सकता। और मैं भारत को डिप्लोमेसी में सुपर पावर क्यों बोल रहा हूँ, उसे साबित करने के लिए दोस्तों मैं बीते एक दो दिन का ही कुछ एग्जाम्पल दूंगा, जिसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से भारत फॉरेन रिलेशनशिप और काउंटर चाइना पॉलिसी को मजबूत करने के लिए आगे बढ़ रहा है। सुबह ही मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर श्री एस जयशंकर छह दिन का तीन देशों के दौरे में निकले हैं, जहां पे उनका पहला विजिट बहरीन, जबकि दूसरा विजिट यूनाइटेड अरब अमीरात और तीसरा विजिट अफ्रीकन कंट्री सेशेल का है। जबकि आज ही हमारे national security adviser Ajit Doval ji Sri Lanka पहुंचे हैं, जहां पे उनके और श्रीलंकन और मालदीव के काउंटर पार्ट के बीच में मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर चर्चा तो होगा ही, साथ में इंडियन ओशन के कोऑपरेशन को भी मजबूत करने के लिए इन देशों के साथ भारत कैसे आने वाले समय में काम करेगा उसके ऊपर भी चर्चा होगा। तीसरे तरफ हमारे डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह आज वियतनाम के काउंटर पार्ट के साथ एक वेबिनार में या वीडियो कॉन्फ्रेंस मीटिंग में बहुत सारे महत्वपूर्ण मुद्दों के ऊपर चर्चा कर चुके हैं। दोस्तों, दोनों देशों के डिफेंस कोऑपरेशन, हथियारों के सप्लाई और भारत के डिफेंस इक्विपमेंटों को किस तरीके से वियतनाम को सप्लाई किया जाए उसके ऊपर चर्चा हुआ, क्योंकि वियतनाम बीते कुछ सालों से हथियारों को इंपोर्ट करने के लिए भारत के साथ भी बातचीत कर रहा है। वियतनाम ऑलरेडी भारत से टॉर्पेडो खरीद रहा है, जबकि वियतनाम को भारत के बनाया हुआ कुछ छोटे आकार के बोट का भी सप्लाई किया गया। भारत के नेवी के लोग वियतनाम के नेवी के सबमरीन क्रू को भी ट्रेनिंग दे रहे हैं, जबकि वियतनाम को भारत अब सुखोई थर्टी के स्पेयर पार्ट्स भी सप्लाई करेगा। दोस्तों, इसके अलावा भारत अपने ट्रेड को मजबूत करने के लिए भी वियतनाम के साथ बात कर रहा है और साथ ही साथ साउथ चाइना सी के अंदर चाइना को कैसे काउंटर किया जाए उसे लेके भी दोनों देश एक ही तरीके का रणनीति के तहत आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, ये तो था तीन महत्वपूर्ण ऐसे डेवलपमेंट जो भारत के डिप्लोमेसी को मजबूत करेगा, जबकि चौथा डेवलपमेंट अफ्रीकन देशों के साथ हो रहा है, जो भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट के जो पांच बिलियन डॉलर के अचीवमेंट है उसे हासिल करने में मदद करेगा। दोस्तों, आज ही भारत और नाइजीरिया के बीच में एक वेबिनार आयोजन किया गया था, जिसमें डिफेंस मिनिस्ट्री के अधिकारी, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग और डिफेंस इंडस्ट्री के अधिकारियों ने हिस्सा लिए थे। दोस्तों, ये एक ऐसा वेबिनार था जिसमें दोनों देशों के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन, हथियारों के प्रोडक्शन और भारत की तरफ़ से किस तरीके से नाइजीरिया के डिफेंस सेक्टर को मज़बूत करने के लिए मदद किया जाएगा और कैसे नाइजीरिया के फोर्सेस को आधुनिक करने के लिए हथियारों का सप्लाई किया जाएगा, उसके ऊपर चर्चा हुआ। दोस्तों, नाइजीरिया तो खाली एक कदम मात्र है भारत नाइजीरिया के थ्रू पूरा अफ्रीकन देशों के अंदर अपने डिफेंस एक्सपोर्ट के मार्केट को मज़बूत करने की तरफ़ आगे बढ़ रहा है। हाल ही के दिनों में भारत अपने आत्मनिर्भर संकल्प के तहत जिस तरीके से बड़े हथियारों का निर्माण भारत में ही कर रहा है और छोटे हथियारों का निर्माण के लिए भारत जिस तरीके से प्राइवेट कंपनियों के सहारा लेते हुए बड़े स्केल में हथियारों का निर्माण कर रहा है, उससे भारत के खुद के हथियार के इम्पोर्ट को तो कम किया गया ही है। साथ में अब भारत चाइना के एक्सपोर्ट मार्केट को भी काउंटर करने के लिए अपने हथियार के एक्सपोर्ट मार्केट को मज़बूत करने का काम तेज गति से शुरू कर चुका है, जिनमें आप सब लोगों को ब्रह्मोस के एक्सपोर्ट के बारे में सुबह ही खबर मिल चुका होगा। जबकि इसके अलावा भारत अपने तेजस एयरक्राफ्ट और अन्य हथियारों को भी एक्सपोर्ट करने के लिए तैयारी कर रहा है और इन देशों के अलावा भारत के कुछ ऐसे भी पड़ोसी देश है जिन्हें भारत बड़े मात्रा में भारी हथियारों का सप्लाई करने के लिए तैयार हो रहा है। और दोस्तों, ये अगर अभी पॉसिबल हो पा रहा है तो इसके पीछे एकमात्र कारण है भारत के स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी। भारत डिप्लोमेसी के मामले में एक दिन भी छुट्टी नहीं लेता है और ना ही कभी भी किसी देश को छोटे या कमज़ोर देश समझता है। और दोस्तों, भारत के तरफ़ से डिप्लोमेसी के मामले में छोटे मार्केट और बड़े मार्केट मतलब एक बिलियन डॉलर के बड़े मार्केट और कुछ मिलियन डॉलर के छोटे मार्केट में कभी भी कोई डिफरेंस नहीं लाया जाता है और किसी भी देश को उसके मार्केट के साइज़ के हिसाब से उसे अलग कैटेगरी में नहीं डाला जाता है। और यही वजह है कि अब भारत को ऐसे देशों से भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स और बुलावा आ रहा है जिन देशों के ऊपर बीते सत्तर साल से भारत कभी अपना ध्यान ही नहीं डाला। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।